आज हम बात करेंगे सीरियल्स की जी हाँ आपको बता दे कि आने वाले समय में क्या कुछ होने वाला है आपके मनपसंद सीरियल में आज हम आपको स्पॉयलर देंगे तो एलर्ट होके सुनते रहिए और देखते रहें ये लास्ट तक हमारी ये वीडियो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टार प्लस के बहुँ चर्जित शो अनुपामा की जी हाँ आखिर अनुपामा की और वनराज के डिवोस पे तो आए दिन मीम बनते रहते हैं लोगों का या तक कहना है अब तो बिल गेट्स का भी तलाख हो गया पर पता नहीं वनराज और अनुपामा का तलाख कब तक होगा तो आपको बता दे कि आने वाले हफते में आप देख पाएंगे कि अनुपामा और वनराज का फाइनली डिवोस हो चुका है सीरियल अनुपामा में वनराज और अनुपामा का आखिरकार तलाख होई गया है लेकिन इस डिसीजन के बाद से वनराज सकते में आ गया उसके बाद उसने एक और बड़ा फैसला लिए है आदे वाले हफते के दारवाई के एपिसोड में आप देख पाएंगे कि वनराज अपने सारे ही रिस्ते नाते खतम कर दिये हैं वहीं काव्या को ये बात क्लियर कर दी है कि अब वो से कभी शादी नहीं करेगा तो वहीं आगे आपको बताएंगे कि क्या कुछ होने वाला है शौरे और अनोखी की जिन्दगी में जी हाँ आम बात कर रहे हैं स्टार प्लस पे प्रशारित होने वाली धारवाई एक शौरे और अनोखी की कहानी में, जहां पर एक तरफ शौरे के लापता होने से पूरी सब्रवाल मैंचन, टेंशन में आ गया था, वही दूसरी और अनोखी पार्टी करती भी नज़र आई. आने वाले सब्ता की एपिसोड में आप देखेंगे की शौरे अनोखी के बीच एक अजीब सी अनबन सामने आएगी, जहां अनोखी की जिंदगी में आहिर फिर से वापस आ गये हैं, वही शौरे के मिलने के बाद शौरे एक बार फिर हतकंडे अपनाती नज़र आएगी, जि अगर हम बात करें, सीरियल गूम है किसी के प्यार में, तो सई और विराट घर वापस आ चुके हैं, अब देखना ये है कि पाखी क्या कुछ हतकंडे अपनाती है, सई और विराट को एक दूसरे से दूर रखने के लिए, और क्या सत सामने आता है, आई हम आपको बताते हैं क्या होने वाला है आरने के हफता में? तो आज के इंटरेंटमेंट बुलेटिन में बस इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए जुड़े रही हमारे साथ